जैश्री राम दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल सनातन वास्तु शास्त्र में एक बार फिर नई वीडियो के साथ आईए जानिये हमारे हिंदू धर्म में शनी को सबसे पापी ग्रह माना जाता है और शनी देव को सबसे अधिक रोध वाला देव माना जाता है शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि जिस भी इनसान के ग्रहों के उपर शनी का प्रभाव पढ़ जाता है तो उस इनसान के जीवन में मुसीब्तों को आना शुरू हो जाता है लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा ही हो कि शनी हमारे ग्रहों पर बूरा प्रभाव डाले शनी देव जब भी किसी के उपर महरबान होते हैं तो उस इनसान का समय बहुत ज्यादा अच्छा होना शुरू हो जाता है इंदो धर्म की मान्यताओं के अनुसार शनी देव को खुश करना काफी मुश्किल होता है जिस इनसान पर शनी के बार महरबान हो जाते हैं तो उसकी तो जैसे किस्मत ही चमक जाती है उनकी किस्मत में पैसा आने वाला होता है शनिदेव का प्रकोप भी जब किसी पर पड़ता है तो उस दिन से उसका बुरा समय शुरू हो जाता है जब शनिदेव किसी पर महरबान होते हैं तो उसकी किस्मत ऐसी चमकती है कि बस उन लोगों के जीवन में खुशियों की लहर आ जाती है आपको बता दे की 21 साल बार महासनयोग बन रहा है जिससे शनिदेव पांच राशियों पर अपनी कृपा बनाने वाले हैं आज हम आपको उन पांच राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन पर शनिदेव ने अपनी कृपा बनाई है सबसे पहले मेश राशी की बात करें, तो इस राशी के जातकों के लिए शनिदेव आज से 21 साल तक महरबान रहने वाले हैं, आपके घर में धन की वर्षा होगी जिन लोगों की आर्थिक स्तिथी सही नहीं है, उनके दिन सही हो जाएंगे, आई कमाने के नए रास्ते खुलें आपको संतान से जुड़ी खुश्कबरी मिल सकती है, करक जातकों पर भी शनिदेव अपनी विशेश क्रिपा बनाए रखने वाले हैं, शनी की क्रिपा आपके परिवार में सुख और शांती का माहौल बना रहेगा, आपके घर के कलेश दूर होंगे, अगर आपका कोई धन कहीं फस गया हो, तो वो आपको वापस मिल सकता है, प्यार के मामले में भी आप काफी भाग्यशाली रहेंगे, छात्रों को परीक्षा में सफलता मिलेगी, बस थोड़ी सी मेहंत करने की जरूरत है, और आप अपनी मन्जिल को पा सकते हैं, कन्या राशी के जातकों के लिए अगले 21 साल तक काफी भाग्यशाली रहेंगे, क्योंकि शनिदेव इन लोगों पर काफी महरबान रहेंगे, इन जातकों के लोगों को काफी धन लाब होने वाला है, और आपके घर में खुशिया आने वाली है, आपकी आर्थिक स्तिथी बूत हो जाएगी, आपकी सभी इच्छाय पूरी होगी, अब अगर मकर राशी वालों की बात करें, तो इन जातकों के लोगों के लिए ये काफी भाग्यशाली रहेंगे, इन जातकों के लोगों को धन का लाब होगा, और अपने पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, आपके दिन अच्छे रहने वाले है, कुम्भ राशी वाले लोगों के लिए ये सन्योग बहुत ही शुब होने वा है, इस राशी के लोगों का भाग्य बदलने वाला है, घर में हो रहे तनाव से छुटकारा मिलेगा, और परिवार में सुख और शांती का माहौल बना रहे आपको अपने कार्य शेत्र में सफलता मिलेगी और आर्थिक लाभ होगा, वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में सच्चे दिल से जै शनी देव और जै श्री राम लिखना ना भूले